हेलो एवरीवन, आज हम इस वीडियो में कंपैरिजन करेंगे Oppo Reno 8 5G में और Mi 11i 5G में। देखते हैं कि बेस्ट कौन सा है। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले बात करते हैं डिस्प्ले से। ओप्पो की है display six point forty three inch, resolution है एक हज़ार अस्सी मल्टीपल चौबीस पिक्सल। इसमें आपको सुपर एमोलेड डिस्प्ले मिलती है। एम आई की है display six point sixty seven inch, resolution है एक हज़ार अस्सी मल्टीपल चौबीस पिक्सल। इसमें आपको एमोलेड डिस्प्ले मिलती है और आपको ओप्पो में नाइनटीन हर्ट्ज़ का रिफ्रेश रेट मिलता है, एम आई में है वन ट्वेंटी हर्ट्ज़ का और डिस्प्ले क्वालिटी में एम आई बेस्ट है। बात करते हैं प्रोसेसर की, तो एम आई का है, सॉरी ओप्पो का है मीडियाटेक का डायमेंसिटी तेरह सौ, सी पी यू है थ्री पॉइंट जीरो का हार्ट ऑक्टा कोर, सिक्स नैनोमीटर्स का फिनफेट और एम आई का है प्रोसेसर मीडियाटेक का डायमेंसिटी नौ सौ बीस, सी पी यू है two point five का हार्ट ऑक्टा कोर, सिक्स नैनोमीटर्स का फिनफेट और प्रोसेसर क्वालिटी में ओप्पो बेस्ट है। बात करते हैं बैक कैमरा की, दोनों का है ट्रिपल। ओप्पो का है मेन कैमरा पचास का, एम आई का है मेन कैमरा एक सौ आठ का। बात करते हैं फ्रंट कैमरा की, तो ओप्पो का है थर्टी टू का और एम आई का सोलह का। कैमरा की क्वालिटी में ओप्पो बेस्ट है और इसमें सेंसर है सोनी का। बैटरी लाइफ की बात की जाए तो ओप्पो में है साढ़े चार हज़ार एम एच की, एम आई में है पाँच हज़ार एक सौ साठ एम एच की और दोनों की बैटरी नॉनेबल है, आप दोनों की बैटरी को निकाल नहीं सकते। चार्जर की बात की जाए ओप्पो में एटीन वाट, एम आई में सिक्सटी सेवन वाट, दोनों में आपको टाइप्स का सपोर्ट मिलता है। फिंगरप्रिंट सेंसर और फेस लॉक भी दोनों ही स्मार्टफोन में मिल जाते हैं। दोनों में आपको ट्रिपल सिम नहीं मिलती, दोनों की है वारंटी एक साल की, कनेक्टिविटी है दोनों में फाइव जी की। दोनों में ही आपको फ्रंट में ग्लास है, बैक में प्लास्टिक है। ओप्पो में एंड्रॉयड ट्वेल्व मिलता है, एम आई में एंड्रॉयड इलेवन। रैम की बात करते हैं तो ओप्पो में है आठ जी बी की, एम आई में है छः जी बी और आठ जी बी की। दोनों की मेमोरी सेम है एक सौ अट्ठाईस जी बी की। प्राइस की बात करते हैं, ओप्पो का है प्राइस उनतीस हज़ार नौ सौ निन्यानवे रुपये, एम आई का प्राइस चौबीस हज़ार नौ सौ निन्यानवे रुपये। तो फिर आपको दोनों में से कौन सा फ़ोन पसंद आया कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताना। अगर आपको दोनों में से कोई स्मार्टफोन लेना है तो आप ओप्पो के साथ जा सकते हो, ये बेस्ट है। अगर आपका बजट है कम तो आप एम आई के साथ भी जा सकते हो।